जब मुझे खाना बनाने का दिल नहीं करता है और तब भी चिकन बनाना पड़ता है तो मैं चिकन की ये रेसिपी ही बनाती हूँ, क्योंकि ये सबसे इजी मुझे लगता है बनाना और खाने में भी डिलीशियस लगती है। तो मैं हूँ आपकी होस्ट zeba और welcome करती हूँ zeba ka Kitchen में। तो चलिए आज हम आपके साथ लेकर आए हैं chicken karahi की recipe, जो कि बहुत ही यम्मी और बहुत ज़्यादा ही सिंपल और इजी रेसिपी है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते इसे बनाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों यहाँ पर मैंने karahi ले ली है, इसमें हम डालेंगे तेल। तो चार बड़े चम्मच मैंने इसमें तेल डाल दिए हैं। तेल की क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हैं। साथ ही इसमें मैंने गरम मसाला और ज़ीरा डाला है, जिसमें बड़ी इलायची, छोटी इलायची, तेज़पत्ता, ये चीज़ें इसमें मैंने डाली है, लौंग। तो इसे एक मिनट तक सौटे होने देते हैं। इसके बाद इसमें हम 700 ग्राम चिकन डालेंगे, यानी कि 700 ग्राम मैंने इसमें चिकन को अच्छे तरीके से पहले धो लिया है और उसके बाद इस तेल में हमने शामिल कर दिया है। अब हमने चिकन को फ्राई करना है। तो दोस्तों हम चिकन को अच्छी तरीके से यहाँ पर फ्राई करेंगे और साथ ही साथ हम इसमें बाकी के मसाले और जो भी चीज़ें इसमें डालनी है वो सारी चीज़ें भी डालेंगे और इसी तरीके से हमारा यमी सा ये जो रेसिपी है ना ये बनकर तैयार हो जाएगी। तो इसको खाने के लिए जो बेस्ट चीज़ है ना वो मैं आपको बता देती हूँ कि इसको आप है ना पराठे के साथ खाना बहुत ही यमी कॉम्बिनेशन है। तो देखें चिकन अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो टमाटर इसका मेन पार्ट है। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे वो डाल दिया। अगर आप मीडियम साइज़ के ले रहे हैं तो तीन ले लें। तो यहाँ पे दो बड़े साइज़ के टमाटर मैंने हाफ करके डाल दिया है। जैसे ही टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो जाएगा तो हम इसकी स्किन को रिमूव कर देंगे। तो देखें इस तरीके से मैं क्रश कर रही हूँ टमाटर को, वो सॉफ्ट हो चुका है और जो इसकी स्किन होगी वो हम निकाल कर बाहर फेंक देंगे। तो ये कचरा है, इसे हमने निकाल दिया है और इसे हम चिकन और टमाटर ये दोनों चीज़ों को हम अच्छे से पकाएंगे, यानी कि फ्राई करते रहेंगे। फ्लेम जो है वो हम मीडियम टू लो ही रखेंगे। तो यहाँ पर देखें कि टमाटर अच्छे तरीके से गल चुका है और सॉफ्ट भी हो चुका है और अब ये मिक्स होना भी शुरू हो चुका है। तो अब हम चलिए बाकी की चीज़ें शामिल करते हैं। तो इसमें अब डालेंगे हम जिंजर और गार्लिक का पेस्ट। तो यहाँ पर मैंने इसमें दो चम्मच जिंजर और दो चम्मच गार्लिक, इन दोनों चीज़ों का पेस्ट डाल दिया है। अगर आपके पास दोनों चीज़ें एक साथ पिसी हुई है तो वो आप चार छोटे चम्मच डाल दें और इसे भी हम भूनेंगे। तो चलें जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने के बाद भी हम इसकी भुनाई करेंगे। दो से तीन मिनट तक कम से कम इसे हम धीमी आंच पर भूनेंगे और देखेंगे, इस बात का भी ख्याल रखेंगे कि चिकन जो है वो आ, आ, सटे नहीं। तो इसमें एक चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर इसमें शामिल कर दिया है, एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर इसमें डाल दिया है, वन फोर्थ टी स्पून ज़ीरा पाउडर डाला है, वन फोर्थ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है और नमक टेस्ट के हिसाब से डाला है। अब इन मसालों को भी सब चीज़ों के साथ अच्छे से भूनेंगे।
तो इन मसालों को, सब चीज़ों को अच्छी तरीके से हमने भूनते जाना है। बस भुनाई ही इसकी इंपॉर्टेंट चीज़ है इस रेसिपी का और इसकी वजह से ये काफ़ी डिलीशियस बनती है, बहुत ही मज़े की बनती है। तो चलिए यहाँ पर मसाले भूनते हुए मुझे थोड़ा वक्त हो चुका है, यानी कि फाइव टू सेवन मिनट्स तक मैंने इसे कम से कम भुना है। और भुनने के बाद इसमें मैं थोड़ी सी हरी मिर्च शामिल करूँगी। तो अगर आपके पास मोटी वाली हरी मिर्च है तो आप वो भी डाल सकते हैं। मेरे पास पतली वाली थी, वो मैंने डाल दिया है। और अब हम इसमें डाल रहे हैं दही। तो यहाँ पर मैंने आधे कटोरी दही ली थी, वो इसमें शामिल कर दी। छोटी कटोरी से मैंने लिया था, अगर चम्मच से आप नापे तो तीन बड़े चम्मच होंगे। आ, वो इसमें शामिल कर दिया और आंच को एकदम धीमी रखेंगे जब आप इसमें दही शामिल करेंगे तो। तो चले दही डालने के बाद इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे अब हम ढककर थोड़ी देर पकाएंगे, पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। तो ढककर धीमी आंच पर हमने 10 से 15 मिनट तक पकाया है और आइए इसे चेक कर लेते हैं। दोस्तों अगर आपको लगे कि चिकन स्टिक हो रहा है तो आप इसमें थोड़ी सी क्वांटिटी में पानी डाल सकते हैं। तो ये chicken karahi दोस्तों बनकर तैयार हो चुकी है। मैंने इसकी गार्निशिंग कर दी, धनिया के पत्ते इसमें शामिल कर दिया और इसे मिक्स कर दिया है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे क्योंकि बिल्कुल ही रेडी हो चुकी है। और चलिए ये खाने के लिए तैयार है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। मैं फिर मिलूँगी। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।